पंजाब चुनाओं में आपकी जीत का खुमार दिख रहा है और वहीं दूसरी तरफ इसका असर दिली में आप नेताओं और करेकरताओं पर भी साफतोर पर दिख रहा है चारो और खुशी की लहर दोड़ पड़ी है और धोल की थाप पर आपके नेता हो या फिर कारेकरता सभी जूम रहे हैं एक दूसरे को मिठाईया खिला कर इस जीत को और भी मिठा करने की कोशिश कर रहे हैं वहीं धोल से पहले गुलाल भी उड़ने लगा है तस्वीरे जो देख रहे हैं ये विकासपुरी इलाके की है जहां आपके दफ्तर के बाहर आप नेता और कारेकरता कैसे ढोल की थमक पर जूमते नजर आ रहे हैं साथ ही एक दूसरे को गुलाल लगा रहे हैं मिठाई खिला रहे हैं और जशन मना रही हैं ये खुशी पंजाब चुनाव के शुरुआती परिणाम को देखते हुए मनाई जा रही है इन लोगों का पूरा विश्वास है कि पंजाब में आमादमी पार्टी बहुमत से सरका बनाएगी और आप नेता यह मानते हैं कि पंजाब की जीत का असर दिल्ली में होने वाले एमसीडी चुनाव पर भी निश्चित तौर पर पड़ेगा हाला कि वे बीजेपी पर इस बात को लेकर निशाना साथ रहे हैं कि बीजेपी जान बूज कर एमसीडी के चुनाव को जी और जो सपना था हमारा पंजाब जीतने का वो पंजाब निवासियों ने हमारा पूरा किया हम उनको धन्यवाद देते हैं और जो केजरिवाल जी के हाथ उन्होंने मजबूत किया और अब देखिएगा कतनी और करनी में बहुत बड़ा फरक होगा जैसा केजरिवाल जी जो एक नेक इंसान नेक पार्टी चला रहे हैं इस बार MCD में वही धूम मचेगी MCD चुनाओं पे 98% फर्क पड़ेगा क्योंकि महा की जब लहर यहां आएगी तो उस चीज़ का बहुत फर्क पड़ेगा और लोगों को अब जनता जागरूख हो चुकी और जनता को इमानदार पार्टी चाहिए काम करने वाले चाहिए ब्रश्चा चार को खत्म करना है बस यही एक नारा है कि ब्रश्चा चार को खत्म करके दिखाना है और जिस तरह पंजाब में जीत होई उनकी इस तरह MCD में भी जीत होगी पंजाब की जीत का सर दिली के MCD चुनाव पर दिखेगा भले ही चुनाव देर से कराए लेकिन MCD चुनाव में BJP की हार निशित है लेकिन जिस तरह से आम आदमी लोगों के बीच रख कर जीत हासिल की है तो अब उसी पंजाब की जीत का सर दिल्ली के MCD चुनाव में देखना है